स्टूडेंट्स, आज हम लोग Electrical मेंटेनेंस रिपेयर का सब्जेक्ट हमारा जो है EE209, उसका एक सब टॉपिक पढ़ेंगे, BEL INDICATOR WIRING। जैसा कि स्टूडेंट्स आप लोग डायग्राम देख रहे हैं, ये BEL INDICATOR WIRING जो है ये जनरली हमारी होटल्स के अंदर या ऑफिस के अंदर इसका उपयोग किया जाता है। जैसे कि हम लोग होटल में देखते हैं कि जब हम होटल में रहने जाते हैं तो हम हमारे रूम जो हम होटल का बुक करते हैं, अगर हमें कुछ चाय कॉफ़ी या पानी मंगाना होता है तो हम होटल के अपने रूम के अंदर से एक स्विच को प्रेस करते हैं और कुछ टाइम बाद ही एक आदमी हमारे कमरे में हमारी ज़रूरत का सामान लेके आ जाता है। तो ये स्टूडेंट किस तरह से होता है, जैसे ही हम लोग हमारे कमरे से स्विच को दबाते हैं उसी दौरान जो होटल का आपका रिसेप्शन है, जहाँ होटल की आपकी एंट्री है, वहाँ जो आदमी वहाँ बैठा रहता है उसके ऊपर एक बोर्ड लगा होता है जिसके ऊपर कमरों के नंबर के हिसाब से बल्ब लगे होते हैं और एक घंटी लगी होती है। तो जैसे ही हम लोग हमारे कमरे के अंदर से, सपोज मैं बोलता हूँ कि मेरा कमरा नंबर है 209, तो जैसे ही मैंने मेरे 209 कमरे से स्विच को प्रेस किया, वैसे ही रिसेप्शन पे बेल बजेगी और जो रिसेप्शन पे 209 कमरे वाला बल्ब है वो जलने लग जाएगा। तो रिसेप्शन पे बैठे हुए आदमी को ये पता लग जाएगा कि 209 में जो मेरा पैसेंजर ठहरा हुआ है, जो टूरिस्ट ठहरा हुआ है, उसको किसी सामान की ज़रूरत है, तो वो अपने आदमी को आपके रूम में भेज के आपकी ज़रूरत की पूर्ति करेगा। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं स्टूडेंट, यहाँ मैंने एक सिंपल सा डायग्राम बनाया है, एक मैंने पैनल बोर्ड बनाया है और मैंने यहाँ पे आ, समझाने के हिसाब से तीन पुश बटन लिए हैं जिनको मैंने बोला S one, S two and S three. उनके साथ मैंने तीन बल्ब लिए हैं, तीन लैंप लिए हैं जिनको मैंने बोला L one, L two and L three. और एक मैंने यहाँ पे बेल ली है, एक मैंने घंटी ली है जिसको मैंने कैपिटल बी से दर्शाया है। और मेरी यहाँ पे सप्लाई है single phase two thirty volt fifty hertz A C supply. तो जैसा कि स्टूडेंट्स आप लोग देख रहे हैं, मैंने बताया आपको जो मेरा BEL INDICATOR सर्किट डायग्राम है इसका उपयोग होटल में या ऑफिस में किया जाता है। जैसे होटल के रिसेप्शन पर जो आदमी बैठा है उसे बेल की आवाज़ और साथ में जिस कमरे से पुश बटन दबाया गया है उसका इंडिकेटर जलेगा, तो ये पता पड़ जाएगा कि इस कमरे में रहने वाले आदमी को किसी चीज़ की ज़रूरत है, तो वो आपकी ज़रूरत के हिसाब से आदमी को वहाँ भेज के उसकी पूर्ति कराएगा। आप डायग्राम के देखें, यहाँ पे S one, S two and S three तीन अलग अलग कमरे जिनकी नंबर है वन, टू एंड थ्री में लगे हुए हैं, वहाँ फिक्स है। ये तीनों पुश बटन है और B L one, L two and L three reception के पैनल बोर्ड पर लगी हुई घंटी और इंडिकेटर है। एल वन कमरा नंबर वन का, एल टू कमरा नंबर टू का, एल थ्री कमरा नंबर थ्री का। जैसे ही कमरा नंबर एक में रहने वाला आदमी अपने कमरे से पुश बटन एस वन को दबाएगा तो आप WIRING को ध्यान से देखें, रिसेप्शन पर बेल आवाज़ करेगी और इंडिकेटर एल वन जलेगा। तो जो रिसेप्शनिस्ट है उसको ये पता लग जाएगा कि कमरा नंबर वन में रहने वाले आदमी को किसी सामान की ज़रूरत है। तो ये स्टूडेंट हमारा एक सिंपल सा सर्किट डायग्राम है BEL INDICATOR WIRING का, जो होटल्स में या ऑफिसेज में काम आता है। इसमें जो हमारे मटेरियल काम आएंगे वो हमारे हैं एक घंटी, कमरे की संख्या के अनुसार पुश बटन और इंडिकेटर या लैंप्स, किट कैट फ्यूज़, एक पैनल बोर्ड और हमारी ज़रूरत के हिसाब से वायर या केबल। Thank you. मैं Mukesh Sahi, lecturer electrical, government polytechnic college Rajsamand. Thank you.